कि अभी स्वेज्टे प्रस्ताव हो जबना ओगा है वो क्यों बना गया ये इस पूस्तने ने निकर निगम आईत को पूरा इसके संग्यान में लाय हूँ आज उनको सारा उनका वीडियो बनाकर उनको भेजा हूँ स्वास्ताधिकारी जी को भेजा हूँ यहां के जो अपर अच्छोक दिवेदी जी को भेजा हूँ आज इसकी जो स्थिति जब तक वो क्लियर नहीं होगा तीन चार दिन से लगातार हम लोग उसका प्रयास कर रहे हैं और हम दो चार दिन के अंदर उसको लाइन को चेंज भी कर देंगे समस्या का समाधान की हो जाए रखा है लेकिन उसका अभी तक एक ही दिन आया था जो दिन भोट लेंडे का है उस यह बहुत बद्बू आता है बहुत परिशान करते हैं यह बहुत जाद घंडी होने के मज्यों फॉध पंक्र चला के सुरह है ये बच बजाए नाली गंदगी बदबुदार पानी से सराबुर ये नजारा पॉश कॉलोनी कहलाने वाले हुटको का है जी हाँ यहाँ ये कहना लाजमी होगा कि भिलाई नगर निगम का स्वास्त विभाग हुटको शेत्र को पिलिया और डायरिया से संकर्मित करने की पूरी तयारी कर चुका है इतनी शिकायत के बवजूद भी स्वास्त अधिकारी अपना दायित्व नहीं निभा रहे हैं गौरतरफे की वाड 79 माईजी 2 में गंभीर सिवरेज की समस्या लोगों को परिशान कर रही है वहीं गंदे सिवरेज के पानी से सराबोर और कचरों से अटी नालिया लोगों की नींदें उडा रखी है इन गंदे पदबुदार पानी जो की जाम नारियों में लंबे समय से भरे हो हैं इनसे उट्टी दुरुगंत ने वाडवासियों का जीना मुहाल किया हुआ है साथी वहीं मच्छर के कारण डेंगू मलेरिया का खत्रा भी लोगों पर बढ़ गया है जबकि बता दें कि इस समस्या को लेकर निगम की टीम ने शेत्र का निरिक्षन कुछ दिन पहले ही किया था पर व्यवस्था को दुरुस्त करने के दावे करने के बौजूद भी ये दावे धरे के धरे रह गए हैं वाट के लोगों ने अपनी पीड़ा जाहिर करते हुए जल्द विवस्था दुरुस्त करने की गुहार निगम प्रशासान से लगाई है पार्साइट को कंप्लेंट किया है थीक है यहां से पूला थीक है देख रहा हूं पिर वह जो नाई तुम सीधा फून किया कोई मैना मुशा संधिंग कोई जो की नाम है वह आई देखी उसने क्लीन की फिर उसके बाद फिर दो मैने बाद फिर वही हाल वही कंडिशन अब तो यह हाल है कि इस तरब किनाली से भी बहना चालो हो गया विद्वारी का ख़ड़ा है और रात को इतनी ठंडी होने के कि बूर निकलने की वह नहीं हो रही है बहुत ज्यादा यहाँ पर कोमल अश्डन को वह दो तिन बार बताया करी काई बार फोन किया काई मैडम को वी फोन किया जोन एक माइब कोई देख रहें और एक कोई अच्शाव को आया थे बोले कि उपरा ड्रेने जाय लाइन बहुत परिशान करते हैं और उसके कारण पुरा अभी तो देंगु मलियर्या तो चली रहा है बहुत ही ज़्यादा परिशान है यह कम से कम चार से पांच मैना हो गया है और बार उनसे शिकायत की हां आएंगे करेंगे करेंगे करके अभी तक तो कोई आया नहीं किसी ने मेरा है एक मिनिट मेरा घर में आओगे न देखोगे मच्छर रोज मच्छर का लिए लगा के राखती हूं लेकिन क्या होगा मच्छर काईगा आप आके एक मिनिट देखो प्लीस मच्छर देखते जाओ कब से हलत हो गया बहना भार हो गया महना का उपर हो गया देर्दों ब एक साल होग एक साल भॉपषान के जब सो नाली बना तबसे एसी माना भरा रहता है पुरा पूरा जो पुरा मारा जो गंड़ी ए और मैं असमैल है और ना गय सकते ना क्या बलते हैं मचरों सो परीशान है और एक कई बार कंपेनं कर चुकर लेकिन कोई भी शुमधाल इस मामले में पूरु निता प्रतिपक्षवर नगरी निकाय प्रकोष्ट के सा सयोजक संजय दानी ने निगम प्रशासन की कार प्रणाली बच्षेत्री जन प्रतिनीधियों की कार प्रणालियों पर सवालिया निशान लगाया से सारी समस्य का सब्सक्राइब करना था जो अगरवाल प्रोविजन्स के वहां से सीधा पूरे नाली नाली के निर्मान हुआ कलवड का निर्मान हुआ उसके बाद भी जो सीवरेज की समस्या है सीवरेज की मूल्क जड़ जिसको समस्या करना था उस समस्या के नहीं किया और सीवरेज के माध्यम से चोदवे वितायों में बावन लाख रुपया हुड़कों में सीवरेज संधारन के लिए आया गया था अब मेरा सीधा अरोब है यह चाहे यहां के महापोर्जी हों चाह की तरस्त है और हमारे बाखी जन प्रतिती मस्त हैं अपने इनको कोई मतलम नहीं है जो यहां पर आप देखिए जिस प्रकार के जो महल आपके सामने है निश्चित रुप से यहां पैपीलिया और डैरिया होना निश्चित होगा और यह जो पाश इलाका है घुड़कों जि यहां पर आइत को पूरा इसके संग्यान मिला आज उनको सारा उनका वीडियो बनाको भी जाऊ हूं स्वास्ता अवे जाहूं यहां के जो अपर आउट अश्चुक दिवेदी जी को बेजा हूं और वाज जो जो जोन कमीशनर है पूजा पिले उसको मैंने बहुत बहुत को पूरा नगर निगम का अमला आया यहां इन लोग क्या करते हैं जाहिन जी यह सिर्फ मतलब टाइम ड्रीम ले आएंगे और सक्षन इनुट को बला लेंगे सक्षन हां लीपा पोती करते हैं सक्षन होती यहां के जो इतना पानी है उसको शक करें खीज लगी और चले जागी इ उससे किसी को कोई मतलब नहीं तो अभी प्रस्ताव जो बनाया था ना और वह क्यों बनाया गया यह उस बहाने इन्होंने कई लोगों अपनी कलवड़ बना ली यह दो कलवड़ बन गए मगर जो सीद्रच की समस्य है वो जो की तो हैं आपके सामने है सापके समक्ष है कब जनता इसको परदास के लिए और पूरा नगर निगम का अमला मैं तो बोलता है महापोर जी उनको संग्याल मिनना चीए यहां के आयित को संग्याल मिनना चीए और यहां विधायक जी कहां है इतना बड़ा समस्य आया है लोगों को जब लोगों कोई क्या यह किसी घटना द समले की गंभिरता को देखते हुए जल्द से जल्द विवस्था में सुधार किये जाने की बात कही है देखे जहां तक पानी मिक्स होने की बात है वहां पर होड़कों में जो वाड़ 69 क्या बात कर रहे है माई जी कि वहां पर लगभख 40-45 साल पहले पाइप लाइन और जो है वो जाम हो गया है और जब तक वो क्लियर नहीं होगा तीन-चार दिन से लगातार हम लोग उसका प्रयास कर रहे हैं और हम दो-चार दिन के अंदर उसको लाइन को चेंज भी कर देंगे समस्या का समाधान भी हो जाएगा लेकिन यह हुड़कों कुछ एरिया प्रयास के काम हुए हैं और लगातार हम लोग प्रयास रहते हैं कुछ एरिया बचा है जहां में यह एरिया भी जिसमें आता है और इसको भी हम लोग आने वाले अपते में इसको भी समाधान कर देंगे वह जो सीवरेज की लाइन है उसको हम लोग चेंज कर रहे हैं अभी तो आने वाले समय हम लोग उसको भी कर लेंगे बोलने के लिए हम लोग बहुत सारी बात करते हैं लेकिन अभी वह इसी को इस्तिहाँ ठीक है परिशानी तो है और उसी के समाधान के लिए हम लोग पिछले तीन-चार दिन से लगातार प्रयास रहते हैं बीच में 26 जनवरी औ इसकी वज़ा से कुछ जो हमारे निगम में ठेकेदार काम करते हैं वो भी उपलब नहीं थे अभी उसको आज हम लोगों ने सुबह भी निगम के अरिकारी गए हुए थे और आने वाले तीन-चार दिनों में समस्य का समाधान भी कर लिया जाए लगातार इन अवस्थाओं का दंश जेल रहे वाट के लोगों ने निगम प्रशासन से मांग की है वो नाराजगी भी जताई है देखना होगा बेहद लापरवाह बना निगम प्रशासन मामले की गंभिरता को देखते हुए किस प्रकार अपना दाईत उनिभाता है या फिर ये दावे खोकले ही साबि हो जाएं एसी इन न्यूस के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट